Praise the Lord, good evening मेरे प्रियो, सब लोग कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब भले चंगे होंगे। प्रभु आप सबको बहुत ऐसे आशीष करे। एक और नए वीडियो में आप सबको खुशी के साथ स्वागत करता हूँ और परमेश्वर को लाख लाख धन्यवाद देता हूँ कि परमेश्वर इस माध्यम से हम लोग प्रार्थना करने के लिए, प्रभु में आगे बढ़ने के लिए परमेश्वर हमें एक मौका प्रदान कर रहे हैं ना, इसके लिए मैं परमेश्वर को लाख लाख शुक्रिया अदा करता हूँ। हालेलुया। क्या आपको ये आ, लाभदायक हो रहा है? ये यूट्यूब चैनल के द्वारा जो प्रार्थना कर रहे हैं, वचन सुन रहे हैं, क्या इससे आपको कोई आशीष मिली है? क्या इससे आपका कोई फ़ायदा हुआ, कोई बेनिफिट हुआ है? क्या आपके लिए लाभदायक है? तो ज़रूर कमेंट में लिखकर बताइएगा। और परमेश्वर आशीष करे कि हम लोग और भी आगे प्रभु में बढ़ते जाए। मेरे प्रियो, दुनिया में हर तरफ पाप भरा हुआ है, हर तरफ गंदगी भरी हुई है, हर तरफ शैतान फैला हुआ है, लेकिन हम परिशुद्ध जीवन, एक पवित्र जीवन, परमेश्वर का भावता हुआ जीवन, परमेश्वर का पसंद का जीवन जीना है तो परमेश्वर के उपस्थिति में समय बिताना ज़रूरी है। प्रभु का वचन का ध्यान करना ज़रूरी है, उनके वचनों में मगन रहना ज़रूरी है, कलीसिया जाना ज़रूरी है, संगति, मसीह में संगति करना ज़रूरी है। अगर इन चीज़ हमारे अंदर नहीं है तो हम मसीह में रह कर, रह पर भी, रह कर भी हम कोई फ़ायदा नहीं है। Our faith should act in, uh, should, should, uh, should, uh, show in action. Uh, faith without work is dead. Uh, विश्वास, um, क्रिया, क्रिया बिना विश्वास मरा हुआ है। मतलब अगर हम प्रभु पर विश्वास करते हैं तो काम में दिखाना है। अगर हम मसीह जीवन जी रहे हैं तो हमारे, हमारे, अ, क्रिया के द्वारा, हमारे एक बिहेवियर के द्वारा, हमारे एक्शन के द्वारा हम दिखाना है, है ना। इसलिए हम मसीह में अगर एक पवित्र जीवन जीना है, परमेश्वर का उपस्थिति हमें बहुत ज़रूरी है। और यही एक जगह है प्रभु की कलीसिया, प्रार्थना, वचन और संगति करना, यही एक जगह है जहाँ पर हम एक पवित्र जीवन जी सकते हैं, परमेश्वर को खुश कर सकते हैं। हालेलुया। दुनिया तो पाप में डूब रही है, हम उसका चिंता नहीं करेंगे। हम परमेश्वर, परमे-, प्रभु ने हमें चुन लिया है ना, और अपना बेटा बेटी बना लिया। ये हमारे लिए भाग्यशाल बात, भाग्य की बात है। हम लोग भाग्य, भाग्यवान हैं, धन्य हैं। परमेश्वर का धन्यवाद हो कि परमेश्वर ने हमें चुन लिया है। और मेरे प्रियो, आ, परमेश्वर का धन्यवाद हो इस माध्यम के द्वारा, इस चैनल के द्वारा हम लोग जुड़े हुए हैं। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप में कोई नए हैं ना, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके हमें एनकरेज कीजिएगा। देखिए हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं और आपके आत्मिक उन्नति हो रही है। ज़रूर हमें चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके सपोर्ट कीजिए, एनकरेज कीजिए, ताकि और भी हम बनाकर आप तक पहुंचा सके। और हो सके अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, हो सके तो अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर आप शेयर कर दीजिएगा।
और मेरे प्रिय, आज हम कुछ प्रार्थना करने वाले हैं। उससे पहले मैं एक वचन आपके याद में लाना चाहता हूँ। नहूम एक अध्याय का सात वचन, यहाँ पर लिखा है, नहूम चैप्टर वन वर्स सेवन, परमेश्वर यहोवा भला है, संकट दिन में, संकट के दिन में वह हमारा दृढ़ गढ़ ठहरता है और अपने शरणागतों की सुधि रखता है। Hallelujah. Very important word, very very encouraging words. परमेश्वर भला है, उसके जब संकट के समय में वह हमारा दृढ़ गढ़ ठहरता है। और आखिरी में लिखा है, वह उसकी शरणागतों की सुधि रखता है। जो प्रभु पर विश्वास करते हैं, जो उसका आसरा लेते हैं, जो उसका शरण पाते हैं, जो उसको उसका उसको अपना शरण शरण स्थान मान लेते हैं, तो परमेश्वर हमारी सुधि रखता है। हम परमेश्वर की कलीसिया जाते हैं, प्रार्थना करते हैं, वचन पढ़ते हैं और सुसमाचार सुनाते हैं, परमेश्वर के लिए दान देते हैं, ये सब कुछ हम प्रभु के भक्ति के कारण कर रहे हैं, तो उसके बदले प्रभु हमें सौ गुना आशीष करता है। और जब हम प्रभु का आसरा पाकर आ रहे हैं, प्रभु को शर, प्रभु का शरण लेकर आ रहे हैं, तो प्रभु हमारी सुधि रखता है। ये ये बात बिल्कुल नहीं भूलना, ज़रूर अपने मन में याद रखना। अगर आप प्रभु के पास आए हैं तो उम्मीद करना, यकीन रखना, आपका आपको यकीन होना है कि प्रभु आपकी सुधि रखता है, आपको आसानी से छोड़ के नहीं देगा। आप थंबनेल में ही देख के आप जान गए होंगे कि आज का संदेश क्या होने वाला है। प्रभु आपकी सुधि रखता है। मान लीजिए आपके घर में खाना नहीं है, मान लीजिए आपके पास पैसा नहीं है, बगल बगल वाले जो मसीह को नहीं मानते वो धनवान है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन चिंता मत करो, don't worry, but the one you the one you have is so greater than what the treasure they have. जो आपके पास है ना, वो दू, दूसरे के घर में जो जिनके पास धन संपत्ति है उससे भी बड़ा है जो तेरे अंदर है, जो तेरे पास है। मेरा भाई, मेरी बहन, जो सब कुछ बनाया है ना वही तेरे पास है, तो तू क्यों चिंता करता है, तू क्यों चिंता करती है, वो तो तेरे पास है ना। आपको जो चाहिए वो समय पर प्रदान कर देगा। देखिए, राजा सबको देता है। आ, आ, एक गवाही मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक उदाहरण। एक राजा था और राजा का वो सबके गांव के लोगों को बुलवा कर उनको पूछ रहा था कि आपको क्या चाहिए, आज मैं मेरा मैं खुशी का समय है, मैं आपको जो आप मांगोगे मैं आपको दान में दे दूंगा, फ्री में दे दूंगा। तो गांव के लोग लाइन लगा लिया, जो चाहे मांग रहे और पाके घर जा रहे। तो एक दो दोस्त थे, टू फ्रेंड्स थे, एक का सोनू एक मोनू। तो सोनू आया, तो सोनू का लाइन टाइम आया तो सोनू अंदर गया। राजा ने पूछा, बेटा तुझे क्या चाहिए मांगो। सोनू ने कहा, सुनील अनिल, उनका नाम, एक का नाम सुनील, एक का नाम अनिल। सुनील ने अंदर गया, राजा ने पूछा बेटा क्या चाहिए मांगो। तो उन्होंने घर बनवाना था, तो उन्होंने मन में सोचा कि ये अच्छा मौका है, मैं मांग लूँगा। तो वो जाके पूछा मुझे एक लाख रुपए चाहिए, घर बनवाना है। तो ठीक है करके उन्होंने दे दिया। एक लाख रुपए लेके बाहर आया। फिर अनिल को बोला देखो मैं, मुझे एक लाख मिल गया, मैं लेके आ गया, तुझे भी क्या चाहिए मांग लेना, मौका है, खो मत देना। ठीक है, अनिल का सोच के ठीक हूँ बोल के हाँ बोल के आ गया अंदर। राजा ने पूछा बेटा तेरा दोस्त तो सुनील तो एक लाख रुपया पा के गया, तुझे क्या चाहिए मांगो मैं दूंगा। अनिल का एक रिक्वेस्ट था, एक विनती थी। राजा से कहा राजा मुझे क्या कुछ नहीं चाहिए, मेरा एक विनती है, मेरा एक रिक्वेस्ट है, निवेदन है, उसको आप पूरा कीजिएगा। तो राजा ने कहा बेटा तेरे पास तो, तेरे लिए तो मौका है, जो कुछ भी तू मांग मैं दे दूंगा। राजा वो, वो अनिल ने कहा नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस मेरा एक विनती है आपसे, आप उसको पूरा कीजिए, मेरे, मेरे लिए वही काफ़ी है। तो राजा ने कहा ठीक है मांग, क्या मांगता है। उन्होंने कहा राजा मेरा एक विनती है आपसे, आप एक बार मेरे घर आके एक ग्लास, एक, एक, एक ग्लास चाय पी के जाना, यही मेरी रिक्वेस्ट है। राजा ने पूछा बेटा ऐसा क्यों, तेरे लिए तो मौका है ना, जो मांग सकता है मांग लो, फिर आप मुझे घर बुला रहे, घर बुला के क्या करोगे, आपको जो चाहिए वो मांग लो मैं दे दूँ। नहीं नहीं, मुझे आप मेरा घर आना है, एक बार आना है, एक गिलास चाय पी के जाना है, बस मुझे इतना ही कर, यही मेरा पूरा कर दीजिए। तो ठीक है करके राजा बोल दिया। समय आया तो राजा, देखिए अभी राजा जा रहा है तो आगे पीछे तो थोड़ा सोच समझ कर ही सब काम होता है ना। तो राजा अपने सैनिकों को, अपने अपने लोगों को भेजा कि जाकर वो घर दे के आओ, वो कौन सा गांव में रहता है वो व्यक्ति अनिल, और उसका गांव घर कहाँ है, उसके सड़कें गलियाँ सब देख के आओ करके पता लगा, पता लगाने के लिए वो गया। और जब वो जाके घर का पता लगाया तो वो झोपड़ी में रहता था, उनके पास अच्छा घर नहीं था, खाने के लिए खाना नहीं था, उनके पास कुर्सी नहीं था, पंखा नहीं था, लाइट नहीं था, बिजली नहीं था, ये कुछ नहीं था। वो बहुत, he was a very poor man, actually he was a very poor man. He don't have, he doesn't have any, he don't have anything to, to maintain his family. But the request which he did to king to come and just have a cup of tea in his house. परमेश्वर, सॉरी, वो अनिल ने, अनिल ने जो रिक्वेस्ट किया, उस रिक्वेस्ट को पूरा करने के लिए राजा ने नौकर को, नौकरों को वहाँ पर भेजा और आ, वहाँ पर देखा कि सड़कें सही नहीं है, सड़कें बहुत टूटी हुई थी और वहाँ पर गांव में बिजली नहीं था और इनका घर नहीं था, फिर उनके घर में कोई कुर्सियाँ नहीं थी, कोई पंखा नहीं था। तो सारी चीज़ों को आकर राजा को बताया गया कि राजा वो गांव तेरा जाने का लायक नहीं है।
वो गांव पे, वो गांव में सड़कें नहीं है, गांव जाने के लिए सड़कें सही नहीं है, और उस बेचारे उस अनिल का घर नहीं, झोपड़ी में रहता है। तू जाकर कहाँ कैसे बैठेगा राजा? और वहाँ पर बिजली नहीं है, तुझे पंखा भी नहीं है, वहाँ पर गांव में भी बिजली नहीं है और सड़कें सही नहीं है, और ये सारी चीज़ों को जो कंप्लीट किया। राजा ने कहा जल्दी जाकर सड़कें तैयार करो और उनके लिए घर बनाओ, बिजली का तैयार इंतज़ाम करो, उनके घर में पंखा लगाओ, बिजली लगाओ और आ, उनके घर में कुर्सियाँ दो, जो जो मेरे आने के लिए जो ज़रूरतें पड़े वो सब कुछ कर दो। सब तैयार हो गया। बाद में राजा आया और अनिल के घर में एक ग्लास पानी पी के, ए, ए, एक ग्लास चाय पी के गया। देखिए, इससे मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि वो उस मौका में जो छोटा मोटा आशीष था उसको नहीं मांगा, उन्होंने राजा को ही मांगा। राजा को अपने दिल में बुलाया या अपने घर बुलाया। वैसे अगर हम यीशु मसीह से केवल इसी संसार की आशीषों के लिए उससे हम आशा रखते हैं तो हम सब मनुष्यों से अधिक अभागे हैं। हमें ये उम्मीद रखना है कि हमें कुछ बड़ा उम्मीद रखना है परमेश्वर से। He is the creator, he is the creator of the whole universe, he is so big than what you think. हम तो, हमारा तो एक, अ, मूंगफली का, मूंगफली दाना जितना दिमाग से हम लोग बहुत छोटा छोटी चीज़ सुनते हैं, सोचते हैं, और लेकिन सच में ना, असल में तो हमारा परमेश्वर तो बहुत बहुत बड़ा है। So we must expect, God wants us to expect greater thing, big thing from him, and he is ready to give. He did this, uh, Red Sea, he divided the Red Sea and made the way to for Israel to go, to walk on, on the road, on the dry land and cross the Red Sea. And he, he, he gave manna to them as a food. God gave, uh, uh, food, uh, to Israelites from the heaven. So how is possible? He gave water from the rock. Uh, चट्टान से पानी पिलाया और मन्ना को दिया, उनका पेट भरा। देखिए, एलिया को कौवा के द्वारा खाना दिया। मतलब कहने का मतलब है, he, he is so good, he is so big, he is so great. We can't understand him. We just, uh, हमारे छोटा सा दिमाग से हम लोग थो-, थोड़ी बहुत छोटी मोटी चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन परमेश्वर बड़ा भी दे सकता है, करोड़ करोड़ रुपीस दे सकता है। हम लेने का इतना विश्वास हमारे अंदर नहीं है। हम प्रभु लाखों में हमें दे सक, देना, देना चाहता है, लेने का उतना विश्वास हमारे अंदर नहीं है। प्रभु अगर तू विश्वास करता है ना तो परमेश्वर की महिमा देखेगा। अगर तू विश्वास करते मेरे बहन तो परमेश्वर की महिमा देखेगी। बस विश्वास करो, आपके आत्मिक खाता में परमेश्वर दे दिया, उसको पाना है, विश्वास से पाना है।
तो मेरा कहने का मतलब आज हम नहूम एक का सात ध्यान कर रहे हैं। मेरे प्रियो, परमेश्वर अपने शरणागतों की सुधि रखता है। जब हम परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, हम गरीब नहीं हैं, हम अमीर हैं। हमें अमीर बनाने के लिए यीशु मसीह गरीब बना। वो अमीर होने के बावजूद भी हमें अमीर बनाने के लिए वो हमारे लिए गरीब बना। तो हम फिर गरीब क्यों हैं? हम अमीर हैं। We have, we must have faith to receive all the blessings which God has kept for us in our spiritual treasure, in our spiritual bank. We must have faith to withdraw that amount, that blessings in our life. हम परमेश्वर का धन्यवाद करना है और हमें ये यकीन होना है कि हम परमेश्वर का शरणागत शरण लिया है और उसके शरणागतों की परमेश्वर जरूर सुधि लेता है। आप और मेरी प्रभु सुधि ले रहा है, हमारी चिंता कर रहा है, हमारी ज़रूरतों को प्रभु पूरा करता है। So do not be worried. वो संकट के दिन वो हमारा दृढ़ गढ़ ठहरता है, वो भला है, वो हमारे लिए भला ही करता है। आप विश्वास करना, आप प्रभु के आशीषों के लिए धन्यवाद करना। हालेलुया। मेरे प्रियो, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वचनों से प्रभु आपके साथ बात किया है, आपको हिम्मत दिया है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो ज़रूर प्रभु का धन्यवाद दे और कमेंट में हमें लिख कर बताइएगा, तो हमको भी खुशी होगी कि आपका समझ में आ रहा है। अगर कोई विषय को आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर वो भी कमेंट में लिखकर बताइए कि हम उसके ऊपर भी वीडियो बनाकर आप तक भेज सकें। हालेलुया। तो आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर को खुशी के साथ परमेश्वर को धन्यवाद देंगे क्योंकि वो हमारी सुधि रखता है। Hallelujah. So you are not alone, you are not lonely. God is with you and God is there to take care of you. If, if world, if world doesn't, uh, care about you, if your family doesn't care about you, don't worry. There is one who, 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 who take care of you, who is worried about you, who, who thinks of you. He has a big, big, good, good plans for you, plans to prosper you and plans not, uh, plans to prosper you and not to harm you. आपको आपके भलाई की सोच, आपकी, आपका भलाई की योजना प्रभु बना रहा है, ना कि हानि की। आपको हमेशा ऊंचा उठाने की सोचता है प्रभु जी। सो, प्रभु का धन्यवाद करो, खुश रहो कि प्रभु आपकी सुधि रखता है। परमेश्वर धन्यवाद करते हैं आज के शाम के समय में मेरे भाई बहनों के लिए। प्रभु जी आप इनको ब्लेस करना। परमेश्वर आप हमारी सुधि रखते हैं। मेरे बहन, मेरा भाई, परमेश्वर आपकी सुधि रखता है। He cares for you. He, he loves you so much than anything else. परमेश्वर आपकी सुधि रखता है, आपसे प्रेम करता है। और प्रभु में बने रहिएगा, प्रभु को धन्यवाद कीजिएगा। स्वर्गीय पिता, इन सभी मेरे भाई बहनों को ब्लेस कर। Thank you that you love them, thank you that you care for them, thank you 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 are planning good planning to prosper them, O God. You are having good plans for their life, O God. परमेश्वर धन्यवाद करते, ब्लेस करना इन मेरे भाई बहनों को, आशीष करना, इनके साथ रहना प्रभु।
बल निर्बल के समय में इनको बल देना। जब ये लोग हिम्मत हारते हैं तो आप इनको हिम्मत देना परमेश्वर। जब ये कमज़ोर होते हैं तो इनको बल देना, इनको जोर देना परमेश्वर। आत्मिकता में बल, ताकत देना और आर्थिकता में भी इनको ब्लेस करना, इनके परिवार को ब्लेस कर, इनके हर एक काम को होने में मदद कर प्रभु जी। और धन्यवाद करते हर एक अकेलापन इनसे दूर करना, आज के वचन से इनको ब्लेस करना। सारी महिमा पिता आपको देते, सारी रात हमको मीठी नींद दिया, धन्यवाद। आगे का समय आपके हाथ में देकर यीशु मसीह के नाम से मांगते पिता, सुन और ग्रहण कर, आमीन। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वचन समझ में आया है। प्रार्थना से प्रभु आपको ब्लेस करे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। अगर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। God bless you, take care.